नमस्कार दर्शकों, तहे दिल से स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्रोग्राम ज्योतिष ज्ञान में और मैं हूं आपके साथ मोनिका ग्रोवर। आज हम एक ऐसे विषय को लेकर बात करेंगे जिसके बारे में सुनने में यकीनन आपको बहुत आनंद आने वाला है। आप बहुत ही अच्छे तरीके से उसे सुनना पसंद करेंगे। क्या होगा वो विषय जिसके बारे में आज हम बात करेंगे, जरूर बताएंगे आपको, मगर उससे पहले स्वागत करते हैं हमारे बेहद खास मेहमान का। जी हाँ, the famous palmist, astrologer and vastu expert professor Dharmendra Sharma ji का। नमस्कार सर।
नमस्कार
सर, आज एक बहुत डिफरेंट टॉपिक पर मैं आपसे बात करना चाहती हूँ। हर कोई व्यक्ति सुंदर दिखना चाहता है, अट्रैक्टिव दिखना चाहता है, अपने चेहरे को अच्छा बनाने के लिए वो बहुत कुछ करता भी है। पर सवाल आज मेरा आपसे ये है कि क्या सुंदरता का, सौंदर्य का संबंध ग्रहों से है?
जी। आइए दर्शकों, आज के युग को देखते हुए एक बहुत अच्छा सारगर्भित सब्जेक्ट हमने आज का चूज किया है, सौंदर्य और आपके ग्रह। तो वास्तव में आप माने या ना माने, हमारी सुंदरता का राज भी हमारे ग्रह खोलते हैं। हमारी कई बार बहुत अगलीनेस व्यक्ति के अंदर होती है, उसका राज भी व्यक्ति के ग्रह खोलते हैं। आपकी जन्म पत्रिका के प्रथम भाव में यदि राहु कमजोर स्थिति में विराजमान होकर के बैठ जाएंगे, आपके चेहरे के ऊपर दाग धब्बे, झाइयां नजर आएंगी, फुंसियों से आपका चेहरा भरा रहेगा। बहुत व्यक्ति होते हैं, बहुत ऐसी महिलाएं होती हैं, बच्चे होते हैं, पुरुष होते हैं, जिनके छोटे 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 पिंपल्स पूरे चेहरे को भर लेते हैं। चेहरे की एक ग्लो जो होती है वो समाप्त हो जाती है और व्यक्ति का चेहरा निस्तेज हो जाता है। अब क्या किन किन ग्रहों का ताल्लुक है इन सब बातों से? बहुत सारे ऐसे ग्रह होते हैं जो इस प्रकार की स्थिति को व्यक्ति के संग पैदा कर देते हैं। और एक चीज़ और बताएं, व्यक्ति के चेहरे की जो खूबसूरती होती है, क्योंकि चेहरा व्यक्ति का आईना होता है ना भाई, उसका एक बहुत बड़ा प्रमाण पत्र उसका चेहरा होता। आपके चेहरे से ही कोई व्यक्ति इम्प्रेस होता, आपकी बातों से इम्प्रेस होता है, लेकिन बाद में पहले आपके चेहरे से इम्प्रेस होता है। कई बार आपका जो फेस होता है वो एकदम फोटोजेनिक फेस होता है, और कुछ लोगों का फेस फोटोजेनिक नहीं होता, लेकिन कुछ कुछ लोगों का फेस ऐसा होता है एकदम आप बड़े अच्छे से लगते हैं, एकदम बड़े सुंदर गॉर्जियस से लगते हैं आप। लेकिन ये सब बातें आपके ग्रह वास्तव में बोलते हैं, ग्रह कराते हैं। आपकी जन्म पत्रिका में यदि ग्रह अच्छे नहीं होंगे और जन्म पत्रिका में भी यदि आपका लग्न भाव बहुत ज़्यादा कमज़ोर होगा तो आप बहुत अच्छे नहीं दिखेंगे, क्योंकि लगन व्यक्ति की हस्तपुष्टता को भी प्रदर्शित करता है। और दूसरी बात, व्यक्ति कितना भी सुंदर अपने आप को दिखाने का प्रयास करे, लेकिन ये सुंदरता आप अपने चेहरे के ऊपर रंग चढ़ा करके सफ़ेद काला अपने आप को बना सकते हो, लेकिन आपके जो नयन नकश हैं वो तो ऑटोमेटिक भगवान उनको तराश करके भेजता है। जैसे एक मूर्तिकार मूर्ति को जब तराशता है, पत्थर को लेकर के छैनी हथौड़े से प्रहार करता है तो एक तराश करके मूर्ति को बाहर निकाल देता है। उसी प्रकार से जन्म से ही हम सारी सारी चीज़ें लेकर के आते हैं। एक छोटा सा मिसाल देता हूँ, आपकी जन्म पत्रिका में यदि लग्नगत चंद्रमा है, देखो दर्शकों, आपकी जन्म पत्रिका में यदि लग्न में ही चंद्रमा विराजमान है, निश्चित निश्चित ऐसे व्यक्ति का चेहरा गोल होगा। और चंद्रमा के साथ यदि बृहस्पति बैठ जाए, बहुत सुंदर वो व्यक्ति होता है, बहुत सुंदर वो प्राणी होता है, एकदम मतलब व्यक्ति उससे मुग्ध हो जाता है। तो ये ग्रह होते हैं। और वहीं यदि चंद्रमा के साथ राहु बैठ जाए लगन में, या अकेले राहु विपरीत स्थिति में बैठ जाए, तो चेहरे पे निस्तेज बना जाता है, मतलब रूखा रूखा चेहरा हो जाता है। दूसरी बात, चेहरा ग्रहों की वजह से भी खराब होता है और चिंता की वजह से भी। अब या कोई व्यक्ति के साथ ऐसा इंसिडेंट हो जाए, कोई ऐसा हादसा हो जाए, तो बात एक अलग होती है। लेकिन हादसे भी ग्रहों की वजह से होते हैं और व्यक्ति को चिंता भी ग्रहों की वजह से आती है। कुल मिलाकर के होता तो सब कुछ ग्रहों की ही वजह से है। लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि कैसे हम अपनी खूबसूरती को और अच्छे से बना सकें। बहुत व्यक्ति नाना प्रकार के संसाधन अपनाते हैं, नाना प्रकार की बहुत सारी चीज़ें ऐसी अपने जीवन में वो अपना लेते हैं, लेकिन वो सारे संसाधन व्यक्ति के फेल हो जाते हैं, वो सारे के सारे संसाधन धरे के धरे रह जाते हैं। ख़ास तौर से देखा नहीं कि दुनिया में कितने ब्यूटी पार्लर हैं, कितने मसाज सेंटर हैं, कितना पता नहीं क्या-क्या है और क्या-क्या व्यक्ति अपने चेहरे को सुंदर बनाने के लिए लगाता है, रगड़ता है। दुनिया में अगर आप टेलीविज़न को ध्यान से देखो तो टेलीविज़न में 90% जो ऐड आती हैं वो व्यक्ति को खूबसूरत बनाने की आती हैं। फलानी क्रीम आती है, फलाना आता है। लेकिन एक सोचने की बात है कि एक बहुत व्यक्ति का रंग काला है, देखो ये तो भगवान के हाथ में होता है काला गोरा रंग, सब दिल के तो सब अच्छे होते हैं। अब बहुत ब्लैक व्यक्ति है, बहुत जेट ब्लैक उसका रंग है, तो आप कितने रंग की क्रीम अपने चेहरे पर लगाएंगे, है ना? कितने रंग की क्रीम अपने चेहरे पर मलेंगे आप कि आप गोरे बन जाए? नहीं हो सकता ना, नहीं हो सकता। तो ये सब ऐड होती है, विज्ञापन की दुनिया होती है कि दो रंग में आप दो दिन में आपको गोरा बना देंगे। लेकिन आप काले हों या आप गोरे हों, आपके जो एक चेहरे से जो रिदम बरसता है, आपकी आंखों से जो नूर बरसता है, आपके होठों से जो एक बातें बयां होती हैं और आप दिखने में एकदम गॉर्जियस लगने लगते हैं। तो ऐसी बात नहीं है, योग की विद्याएं हैं, योगा से व्यक्ति में सुंदरता आती है, अच्छी सोच से व्यक्ति में सुंदरता आती है, है ना। सत्यम शिवम सुंदरम, आपके चेहरे की भी जैसा भी आप हैं वो सब ढक जाता है यदि आपकी सोच अच्छी होती है और आपका काम करने के सारे अंदाज अच्छे होते हैं। लेकिन दर्शकों, उसके बावजूद भी कहीं ना कहीं दिल में एक ठसक आती है जब व्यक्ति आईने के सामने खड़ा होता है कि आप दिखते कैसे हैं। आइए, आपका आईना आपको पॉजिटिव आंसर दे कि आप अच्छे दिखते हैं, उसके लिए हम क्या कुछ कर सकते हैं। ज्योतिष के झरोके में भी कुछ उपाय होते हैं, आप लोग नोट कीजिएगा। सबसे पहली बात, राहु अगर आपकी जन्म पत्रिका में सही नहीं है तो राहु के विभिन्न प्रकार के उपाय किए जाते हैं, जैसे कि आप रबड़ की चप्पल दान कर सकते हैं, आप किन्नर की सेवा कर सकते हैं, कुछ भी जो आपका मन करे दान पुण्य कीजिएगा, आपको अच्छा लाभ मिलेगा। और एक चीज़ और बता दें, मुल्तानी मिट्टी, आपने सबने नाम सुना होगा, मुल्तानी मिट्टी ले लें और मुल्तानी मिट्टी के अंदर एक अच्छे से नींबू को निचोड़ लें। दिन बृहस्पतिवार होना चाहिए या दिन शुक्रवार का होना चाहिए। और एक हम आपको बीजात्मक मंत्र बता रहे हैं, उसको आप नोट करें। दो मंत्र को बताएंगे, शुक्र का और गुरु के बीज मंत्र का। ओम द्राम द्रीम द्रोम से शुक्राय नमः, इस मंत्र को कम से कम 21 बार जपें। ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम से गुरुवे नमः, इस मंत्र को 21 बार जपें। और उसके बाद वो मुल्तानी में वो नींबू जो है वो पूरा अच्छे से मैश कर लें। मुल्तानी मिट्टी एक दिन रात को ही भिगो दें पानी में और अगले दिन वो लेप अपने चेहरे पे लगाएं। जब तक वो लेप आपके चेहरे पर लगा है, जब तक कि वो लेप सूख नहीं जाता, तब तक आप क्या करें, शुक्र के बीजात्मक मंत्र का जाप करते रहें मानसिक तरीके से। ओम द्राम द्रीम द्रोम से शुक्राय नमः। चेहरों पे असर आता है ग्रहों का, जब हरे पीले रंगों का चेहरे पर असर आता है, इनका भी आता है। उसके बाद अपने चेहरे को वॉश कर लें थोड़ी बहुत देर के बाद। धीरे धीरे आप 11-12 शुक्रवार कीजिएगा, मजा आएगा आपको, अच्छा लगेगा आपको। एक उपाय और, जिस समय सुबह सुबह सूर्य उदय होते हैं, सूर्य लालिमा लिए हुए बिल्कुल नीचे से ऊपर की तरफ उगते होते हैं, तब आप बिल्कुल सूर्य के समक्ष खड़े हो जाएं, बैठ जाएं। एक बार सूर्य भगवान को प्रणाम करें, वो सॉरी, एक बार सूर्य भगवान को नमस्कार करें और नमस्कार करने के बाद अगर आपको प्राणायाम आता है तो 5 बार आप प्राणायाम करें। सादे तरीके से कर लीजिएगा आप, नहीं आता है तो कोई बात नहीं, गहरी सांस को सिर्फ अंदर खींचते रहें, धीरे धीरे छोड़ते रहें। और आपको उस वक्त में गायत्री महामंत्र पढ़ना है। उस वक्त में आपको गायत्री महामंत्र पढ़ना है या उस वक्त आपको ओम ह्रीं सूर्याय नमः इस बीज मंत्र का जाप करना है। 41 दिन की ये क्रिया है, उगते हुए सूर्य के सामने की जाती है। बहुत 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 अच्छा रिजल्ट मिलता है। एक छोटा सा उपाय और जान लें, एक कांच की शीशी ले लें और कांच की शीशी में ताज़ा जल भर दें और उस कांच की शीशी को किसी लकड़े के पाटे के ऊपर धूप में रख दें, ऊपर से कार्क लगा दें। ये कांच की शीशी लाल रंग की होनी चाहिए, उसमें जल हमने भर दिया और वो जल वहाँ रख दीजिएगा। उस जल को 21 दिन धूप का सेवन करावें, धूप में रखें। 21 दिन के बाद उस जल को उसी मुल्तानी मिट्टी में मिलाकर भी आप चेहरे को धो सकते हैं, बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। अब जिनके फोड़े फुंसी पिंपल्स झाइयाँ नहीं जाती वो क्या करें, वो भी उपाय सुन लें। बुधवार की प्रातःकाल, आपने घृत कुमारी सुना होगा, बुधवार की प्रातःकाल ओम बुम बुधाय नमः बोल करके आप घृत कुमारी अपने चेहरे पर लगाएं। कैसे? आपने जिस समय उस वृक्ष घृत कुमारी की डाल को थोड़ा सा लेना है तो आप क्या करें, उसको पहले नमस्कार करें और हे वनस्पति देव मेरा कल्याण करें, ऐसा बोलना है आपको प्रतिदिन। उसके बाद थोड़ा सा चाकू से काटने या ले लें, बीच में से बकल उतारें तो चिपचिपा सा लेस आता है, उसको आप चेहरे पर मल लें एक दो मिनट के लिए। उसके बाद ओम बुम बुधाय नमः एक दो मिनट आप कम से कम इकतीस या इक्कीस बार आपको ये बीज मंत्र पढ़ना है, ओम बुम बुधाय नमः। चेहरे को वॉश कर लीजिएगा, धाई झाई धब्बा बिल्कुल भी आपके चेहरे के ऊपर नहीं रहेगा। जो भी झाई दाग धब्बे होते हैं चेहरे से बिल्कुल धूमिल हो जाते हैं। ये उपाय आप करें। लास्ट उपाय आप सुन लीजिएगा। पूर्णिमा की रात्रि में आप चांद की रोशनी को देखें, चांद को देखें थोड़ी देर, जितनी देर आप देख सकते हैं, और मंत्र में चंद्र का बीजात्मक मंत्र या ओम सोम सोमाय नमः या ओम श्राम श्रीम श्रोम से चंद्राय नमः, इस बीज मंत्र को आप पढ़ें, चांद को कुछ पल देखें। हर पूर्णिमा ऐसा करें या पूर्णिमा से बिफोर चार दिन ऐसा करें और पूर्णिमा पांचवा दिन होना चाहिए। पांच दिन लगातार ऐसा करें और उसके बाद पूर्णिमा में ही कच्चे दूध को थोड़ा पानी वानी मिला करके आप पूर्णिमा की रात्रि में रात भर रखा रहने दें, सुबह उससे चेहरा वॉश करें। ये बहुत सारे मैंने उपाय बताए, अभी लाखों उपाय हैं, लेकिन ये मैंने वो उपाय बताए जो अनुभूत हैं, जो बहुत अच्छा लाभ देते हैं। जिन लोगों के चेहरे के ऊपर बहुत ज़्यादा दाग धब्बे रहते हो, बहुत ज़्यादा भिनभिना सा चेहरा हो गया हो, ऐसे प्राणियों को एक ताज़ा आंवला ओम बुम बुधाय नमः बोल करके प्रतिदिन सेवन करना चाहिए। आप इकतालीस दिन करके देखें, आंवला अमृत होता है, रामबाण होता है, लेकिन ओम बुम बुधाय नमः बोल करके चबाइए या उस आंवले को कद्दूकस करके उसमें एक चम्मच शहद मिला करके उसको लीजिएगा। कंडीशन अप्लाई, डेढ़ घंटे तक कुछ खाना नहीं है। सुबह सुबह ले लीजिएगा, सात बजे करीब ले लीजिएगा, छः बजे ले लीजिएगा, एक डेढ़ घंटे कुछ नहीं खाना है। उसके बाद आप चाय वाली जो ले, लेना चाहे आप ले सकते हैं। इकतालीस दिन का कोर्स होता है ये आंवले का, बिल्कुल आपके चेहरे के ऊपर रौनक आ जाती है। और बताएं आपको एक छोटा सा उपाय आप और जान सकते हैं।
चींटियां आपने देखी होंगी, देखी होंगी ना चींटियां? तो आप तिल ले लें, काले तिल ले लें, उसमें देसी शक्कर मिला लें, थोड़ा सा बाजरा मिला लें। ये मिश्रण हर बुधवार की शाम को चींटियों को डालना शुरू कर दें। ओम राहेवे नमा बोल करके, जिनके राहु बहुत खराब होते हैं, ओम राहेवे नमा बोल करके डालना शुरू करें, आपके राहु अच्छे होंगे, आपके चेहरे के ऊपर रुआब आएगा, आपके चेहरे के ऊपर रौनक आएगी और निश्चित तौर से आपको बहुत सुंदर आप लगेंगे और एक सुंदर व्यक्तियों के क्यू में आपकी शुमारी होने लगेगी। जी।
एक बात जरूर यहाँ पर सर मैं कहूँगी कि आज का जो विषय हमने उठाया है वो बहुत ही सुंदर है खुद में और बेहद अनोखा है। यूँ तो असली सुंदरता आपके मन में ही है, आपके भीतर ही छुपी है, लेकिन फिर भी किस तरह से सौंदर्य, सुंदरता ग्रहों से संबंध रखती है, क्या उपाय आप अपना सकते हैं, ये आज आपने जाना। ऐसी ही और अधिक जानकारियां प्राप्त करने के लिए आप जानते ही हैं आपको करना क्या है। यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूलें, Facebook पर लाइक करना ना भूलें और शर्मा जी का मार्गदर्शन प्राप्त करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर्स पर आप सुबह 10 से शाम 6 बजे के बीच में कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर आप शर्मा जी से व्यक्तिगत तौर पर मुलाकात करना चाहते हैं तो उसके लिए आप पर्सनल अपॉइंटमेंट ले लें, या फिर आप कहीं दूर दराज रहते हैं, आपके लिए मुलाकात कर पाना संभव नहीं हो पा रहा, तो ऐसे में आप कॉल अपॉइंटमेंट ले लीजिएगा। वक्त एक बार फिर से मैं आपको बता दूं संपर्क साधने का सुबह 10 से शाम 6 बजे के बीच में। और अब चलने की दीजिए इजाजत, नमस्कार।
जी, मेरा नाम रवि कुमार सिंह है। मैं छत्तीसगढ़ रायपुर से हूँ। मैं गुरु दीक्षा भी लिया हूँ। इनके बताए मार्ग पर चलने की प्रयास तो पहले से भी कर रहा हूँ और आगे भी करता रहूँगा। और मेरा लोगों से यही कहना है कि इनके बताए मार्ग पर चलें। ऐसा इसलिए कि सच के मार्ग पर चलने वाले बहुत कम लोग मिलते हैं। ये सिर्फ कहते हैं भगवान से जुड़ो और साधना करो, और भगवान से बड़ी शक्ति तो कोई नहीं है। गुरु, गुरु के बाद भगवान, गुरु माता पिता और भगवान, ये तीन चीज़ को अगर हम लोग अपना लें अपने जीवन में तो फिर नहीं लगता है कि हमें किसी की ज़रूरत पड़े। हमारे लिए तो बस अब जो भी हैं सो गुरु जी ही हैं।
प्रतिदिन अधिक से अधिक जानकारी प्राप्त करने हेतु एवं अपने समस्त कष्टों के निवारण हेतु आप हमारे Facebook पेज से अवश्य जुड़ें। हमारा Facebook पेज है P R O F dot Dharmendra Sharma. इसी प्रकार से आप हमें यूट्यूब पर भी फॉलो कर सकते हैं।